स्टूडेंट चाहता है कि मैं एक बेहतर विद्यार्थी बनूं, अपनी क्लास को टॉप करूं, हर एग्ज़ाम को टॉप करूं, लेकिन स्टूडेंट की शिकायत रहती है कि उन्हें कई बार पढ़ने के बाद भी कुछ याद नहीं रहता। तो क्या आपको भी ये शिकायत है कि आप भी कई बार याद करने के बाद उसको याद नहीं रख पाते? क्या आप भी इस बात से परेशान हैं कि आप जो भी पढ़ते हैं याद नहीं रहता? क्या किसी चैप्टर को 10 बार पढ़ने के बाद भी याद नहीं रहता? आपकी क्लास में कुछ स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं जो एक बार में पढ़ने पर सब याद हो जाता है। जब भी टीचर ऐसे बच्चे को प्रश्न करते हैं तो उन बच्चों का हाथ हमेशा ऊपर रहता है। क्या वह हर प्रश्न वह हर प्रश्न का जवाब दे देता है और हमेशा तैयार रहता है जवाब देने के लिए? आखिर ऐसा क्या है? क्या कारण है कि एक स्टूडेंट उस चैप्टर को कितनी ही बार पढ़ ले याद नहीं रहता, वहीं दूसरा बच्चा है कि मात्र एक बार में सब याद हो रहा है। तो कैसे हम एक बार में सब याद रख पाएँ? इसके लिए आज मैं आपको कुछ पावर टिप्स बताने जा रही हूँ, जिनको फॉलो करके आप भी क्लास के सबसे होनहार विद्यार्थी बन जाएंगे और सब आपसे प्रभावित रहेंगे और आपका एग्जाम्पल दिया जाएगा। आप अलर्ट हो जाएं। You can do it. Mind में इस टिप्स को बिठा लें, मैं कर सकता हूँ, मैं करूँगा। टिप्स नंबर 1, दिमाग में कहानी बनाएं। पहला टिप्स है अपना, दिमाग में एक कहानी बनाएं। जैसे हम कोई फिल्म देखते हैं तो फिल्म एक कहानी के रूप में होती है। वह एक बार देखने के बाद भी उस फिल्म की पूरी कहानी हमारे दिमाग में सेट हो जाती है और उसको हम कई दिनों तक भूलते नहीं हैं। तो इसका मतलब है कि हमारे पास वो पावर तो है, हम नील नहीं है, हमारा दिमाग नील नहीं है कि हमें बिल्कुल भी कुछ दिमाग में है ही नहीं। हमारे पास वो ताकत है, पावर है कि हम याद कर सकते हैं। तो क्यों ना इस ताकत को हम पढ़ाई में लगा दें। जो भी पाठ पढ़ रहे हैं वो किसी भी सब्जेक्ट का हो, उस टॉपिक के कॉन्सेप्ट क्लियर करें। जैसे फिल्म में सीन होता है वैसे सीन क्रिएट करें, एक कहानी बनाएं। जैसे मैं एग्जांपल दूं, राजनीति विज्ञान में विश्व राजनीति की बुक है, उसमें शीत युद्ध पहला पाठ है, उसमें उसको एक कहानी के रूप में लेते हैं। शीत युद्ध किन किन शक्तियों के बीच हुआ, कब से कब तक लड़ा गया, विश्व राजनीति कौन कौन से घटनाक्रम हुए, विश्व राजनीति ने इसको इस, इस घटना ने कैसे प्रभावित किया, विश्व राजनीति पे इस घटनाक्रम का प्रभाव क्या पड़ा। तो ये हमने एक कहानी बनाई, इस कहानी को हमने बना लिया, याद कर लिया। दूसरी टिप्स है कि हम इसे दोस्तों के साथ शेयर करें। अपने दोस्त एक दो आपको जो भी आपके आसपास हों, उस कहानी को दोस्त को सुनाएं। दोस्त को सुनाएंगे तो वो आपको और भी बेहतर तरीके से याद होगी। ज्ञान बांटने से बढ़ता है, बढ़ता भी है, आपका भी भला होगा, दोस्त का भी भला होगा। आपको चीज़ याद हो जाएगी, कंठस्थ हो जाएगी और दोस्त का भी भला हो जाएगा। तीसरा जो हमारा टिप्स है वो है रिवीजन करें। अगर हम सप्ताह भर में रिवीजन नहीं करेंगे तो हमारी पूरी मेहनत पे पानी फिर सकता है। तो जो भी हमने कहानी बनाई, दोस्त को सुनाई, उस कहानी को, कहने का मतलब हमारा जो टॉपिक था उसके कॉन्सेप्ट क्लियर किए, उसकी हमने एक कहानी बनाई, उस कहानी को दोस्त को सुनाया। अब उसको हम सप्ताह भर में रिवीजन करें, फिर आपका परिणाम देखिए, आप कहाँ से कहाँ होंगे। जीवन का हर एक एग्ज़ाम आप क्लियर करेंगे, आप एक सफल इंसान होंगे, आप एक बेहतर स्टूडेंट होंगे, आप एक प्रभावित करने वाले स्टूडेंट होंगे, समाज में आपका उदाहरण दिया जाएगा। आप अपना, अपने समाज, अपने पेरेंट्स का नाम रोशन करेंगे। मेरे इन चंद शब्दों से अगर आपको कहीं भी हेल्प मिलती है तो ये मेरे लिए बड़े गर्व की बात होगी। Thank you very much.